हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, ओलंपिक को लेकर बहुत बज़ था और ओलंपिक फाइनली हुआ टोक्यो में, जापान के टोक्यो शहर में। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं, ये 2021 में भले ही कराया गया हो, लेकिन इसे 2020 का ही नाम दिया गया है, याद रखिएगा इस बात को। तो ये फन फैक्ट है और कुछ चीज़ें और देखेंगे हम लोग इस वीडियो में। और डिटेल्स में अगर आप वन लाइनर इसकी पढ़नी चाहते हो तो मैंने जो नोट्स लोगों को प्रोवाइड करे हैं वो लोग कृपया करके मुझे फिर से एक बार मैसेज कर दें, तो अपडेटेड नोट्स आपको मिल जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं और क्लास की ओर शुरुआत करते हैं पहली क्वेश्चन के साथ। Under which wrestling category does Deepak Punia representing India at Olympic? देखिए, TOKYO OLYMPICS में जो है दीपक पुनिया जो है रेसलिंग कैटेगरी में किस जो है कैटेगरी में इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे? 65 केजी में, 57 में, 86 में या 75 में? एक्चुअली इन्होंने रिप्रेजेंट किया है, तो किस कैटेगरी में रिप्रेजेंट किया है आपको मैं बता दूं, ये जो आंसर है ना ये जाएगा 86 केजी, याद रखिएगा 86 is the right answer. ऐसे क्वेश्चन बन पड़ते हैं और बार बार पूछे जाते हैं। अब देखिए अगली क्वेश्चन है, देखिए Mirabai Chanu women wrestling is representing India, किस कैटेगरी में इन्होंने जो है ओलंपिक में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। एक बात और मैं बता दूं, इन्होंने इंडिया के लिए सबसे पहला मेडल लाया था ओलंपिक 2020 में, तो इनका नाम याद रख लीजिएगा और इनकी कैटेगरी ज़रूर याद रखिएगा। इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था और पूरे देश ने सेलिब्रेट किया था वेरी फर्स्ट मेडल को। इनका जो राइट आंसर जो इन्होंने जो है 49 केजी वाले कैटेगरी में पार्टिसिपेशन की थी। तो इन इनके परिवार को, इनके कोचिंग स्टाफ्स को, इनके गांव वाले को और हर सपोर्टर को बहुत बहुत धन्यवाद कि इन्होंने इंडिया को प्राउड फील कराया। तो इसका राइट आंसर ए होगा। और आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए, सबसे पहली इंडियन फेंसर जिन्होंने ओलंपिक गेम के लिए क्वालिफाई किया, देखिए ये बड़ी बात है, ओलंपिक के लिए आपने क्वालिफाई कर लिया, आज तक किसी इंडियन ने किया भी नहीं था, ओलंपिक में मेडल जीतने की तो बात दूर की है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो है भावना देवी, और Bhavna Devi, C A Bhavna Devi is the right answer, B के साथ आपको जाना था। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जिन्होंने नोट्स 499 का लिया है उनके लिए वन लाइनर ओलंपिक के जीके ऐड कर दिए गए हैं। डिटेल्स में मैंने सारी बातें कर रखी है ओलंपिक के सारे क्वेश्चंस को, छोटे से छोटे क्वेश्चन, कितने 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 मेडल जीते, पूरे टॉप थ्री के मॉडल मेडल्स के जो है डिटेल्स भी मैंने नोट्स में प्रोवाइड कर रखे हैं। अगर आप लेना चाहते हो नोट्स तो आप ले सकते हो, और जिन्होंने ले रखा है वो मुझे एक बार व्हाट्सएप पे मैसेज कर दें, आपको मिल जाएगा। तो जो नहीं लिया है जिन्होंने नोट्स अभी 4499 में आप जो है 499 में नोट्स को परचेज कर सकते हो। यहाँ से मेरी email आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए, और इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh, तो वहाँ पे आपको पेपर जो है मिल जाएगा, ये जो नोट्स है वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
देखिए वो वुमेन गोल्फर कौन थी जिन्होंने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो होगा अदिति अशोक। तो आपको आंसर दिखेगा कहाँ, ऑप्शन नंबर सी में आपको जाना था, C is the correct answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। Which Indian Olympic gymnastic is going to represent India at Olympic 2020? तो देखिए उस जो है जिम्नास्टिक का नाम बताना है। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो होगा Pariniti Nayak. A is the right answer. Very next question की ओर हम लोग अगर बढ़ें तो यहाँ से आपको दिखेगा which Indian wrestler is going to represent India at Olympic 2020 in men's 65 KG। तो देखिए 65 केजी में इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाले थे none other than Bajrang Punia, यानी कि D is the correct answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। Sonam Malik is going to represent India. Actually Sonam Malik ने जो है इंडिया को रिप्रेजेंट किया था किस केजी में? तो 62 केजी वाले कैटेगरी में इन्होंने जो है इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे तो आपको बताना कि TOKYO OLYMPICS 2020 का मस्कट क्या था। तो देखिए मस्कट वो होता है जो एक लोगो बनाया जाता है या फिर कोई कार्टून, एक्चुअली ये एनिमल ही होता है और उसे जो है थोड़ी सी जो है कार्टून वाली शेप दी जाती है और वो होता है। तो देखिए यहाँ पे मीरा तोवा जो है जापान का एक ये है और जापान में ये गेम आयोजित किया गया था। तो ए ये जो इसका आंसर होगा वो होगा बी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। What do the five rings on the Olympic symbol represent? तो देखिए फाइव जो रिंग्स है ना वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं ये आपको बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो ये फाइव जो है कंटिनेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। याद रखिएगा फाइव कंटिनेंट को रिजेक्ट जो है प्रेजेंट करते हैं और जो फाइव कलर है ना किस कलर को जो है कौन से कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करता है कमेंट बॉक्स में अगर कोई बता दे। क्वेश्चन ऑफ द डे यही रहने वाला है। ओलंपिक के नेक्स्ट वीडियो में उनका नाम जरूर लिया जाएगा। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। At which of the following Olympics were gold medals made of pure gold last? देखिए लास्ट बार ना जब प्योर गोल्ड दिया गया था विनर को तो ये कब हुआ था? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है ना वो होगा ऑप्शन नंबर ए 1920 को। जी हाँ 1912 को इज द राइट आंसर इसका हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, लेकिन अगला क्वेश्चन है ही नहीं क्योंकि मैंने 10 का ही छोटी सी एक सीरीज चला रखी है और जिन्हें मैंने कहा ना जिन्हें GK CDP GK GS सारे के नोट्स चाहिए ना पेडागॉजी के, वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। देखिए 499 में आपको ये नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा। मैंने आर्मी स्कूल खुद क्वालिफाई किया है, तो आप मेरे एक्सपीरियंस को अगर लेना चाहते हो देन आप नोट्स परचेज कर सकते हो। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आप हंड्रेड रुपीज़ का एक छोटा सा ट्रांजेक्शन करोगे तो आपको previous year question paper provide कर दिया जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। If you are on Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. Paper और नोट्स के बारे में आप वहाँ पे इंक्वायरी कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए इतना ही। You guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing. Thanks for watching this video.